Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल पे सबसे ज़्यादा जो व्यूज़ आते हैं वो आते हैं circumcision या फिर ख़तना वाली videos से। तो मैंने सोचा कि इस टॉपिक से रिलेटेड ही मैं आपको थोड़ी सी और नॉलेज दूं। तो आज हम बात करेंगे ZSR technique के बारे में जो यूज़ होती है circumcision के लिए। और आज इस ZSR के बारे में तो बात करेंगे ही, साथ ही साथ में बात करेंगे कि क्यों हमें circumcision करवाना चाहिए, क्या रिस्क फैक्टर होता है और अगर आपको पेन हो रही है circumcision के बाद तो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, ZSR के बेनिफिट्स जानेंगे, क्यों इसको प्रेफर देना चाहिए circumcision के लिए। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं ZSR के बारे में। ZSR जो है ये एक मॉडर्न टेक्निक है circumcision की, जिसमें एक डिवाइस यूज़ करते हैं जो हमारे स्टेपलर की तरह होती है। उस डिवाइस को यूज़ करते हैं और उससे जो हमारी फोरस्किन होती है, जो हेड ऑफ the penis के साथ स्टक हुई होती है, उसको बैक करते हैं और वहाँ पे उसको सील कर देते हैं। तो ये जो सारा प्रोसीजर है इसमें कोई कट वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, ना ही इसमें ब्लड लॉस होता है जो हमारे ट्रेडिशनल जो टेक्निक्स या प्रोसीजर्स होते थे उनमें होता है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता। सबसे अच्छी बात ZSR की ये है कि ये एक पेनलेस टेक्निक है, मतलब आपको बिल्कुल भी पेन नहीं होगा। जो हमारे पुरानी टेक्निक्स होते थे उसमें कट लगते थे और फिर टांके लगते थे, फिर उसके बाद रिकवरी होने में भी ज़्यादा टाइम लगता था, साथ ही साथ में आपको पेन भी बहुत ज़्यादा होती थी। तो ये मॉडर्न मॉडर्न और बहुत ही अच्छी टेक्निक है circumcision के लिए। एक और अच्छी बात इसमें ये है कि कॉम्प्लिकेशन और डिस्कम्फर्ट के जो चांसेस है वो बहुत ही ज़्यादा लो हैं, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि नील है। और जो हमारे ट्रेडिशनल मेथड्स होते थे उसमें आपको बहुत टाइम तक आप कंफर्टेबल नहीं हो पाते, साथ ही साथ में आपको इन्फेक्शन वगैरह के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। तो एक ये कारण है कि जिसकी वजह से हमें ZSR ये जो मॉडर्न टेक्निक है इसको ज़्यादा प्रेफरेंस देनी चाहिए। तो अब जानते हैं इसका प्रोसीजर क्या है। देखिए ये जो डिवाइस है इसमें क्या करते हैं, ये डिवाइस स्टेपलर की तरह होते हैं, इससे फोरस्किन को बैक करते हैं और मेटल क्लिप से स्टक कर देते हैं वहीं पे। ये जो मेटल क्लिप है ये कुछ दिन में ऑटोमेटिकली खुद ही झड़ जाता है और इस पूरे प्रोसीजर के बाद आपको कुछ इरिटेशन या फिर पेन हो सकती है, जो कि सिंपल आप अगर पेन किलर लेंगे तो उससे आप इजीली रिकवर हो जाएंगे। जो हमारा ZSR है इसमें इन्फेक्शन वगैरह के चांसेस बहुत ही ज़्यादा नील होते हैं, इसलिए इसको प्रेफरेंस देनी एक अच्छी बात है। एक और डिवाइस है जो कि मेटल क्लिप्स की जगह यूज़ होती है, वो है हमारी सिलिकॉन रिंग। कई बार होता है कि जो मेटल क्लिप्स हैं उनको यूज़ करने की जगह सिलिकॉन रिंग जो है उसको यूज़ किया जाता है। फ़र्क दोनों में ज़्यादा नहीं होता है। ये सिलिकॉन रिंग जो होती है ये भी खुद ही कुछ दिन में ऑटोमेटिकली झड़ के गिर जाती है। अब जानते हैं कि ये circumcision क्यों करवाना चाहिए। देखिए सबसे पहले तो जो हाइजीन मेंटेन करने के लिए जो स्मेगमा है अदरवाइज़ वो फोरस्किन के नीचे ही डिपॉजिट होता रहता है, जिससे इन्फेक्शन वगैरह के चांसेस होते हैं। तो अगर आपकी फोरस्किन बैक होगी तो आप पैक करके इजीली जो स्मेगमा है उसको साफ़ कर सकते हैं।
दूसरी चीज़ है इन्फेक्शन के चांसेस कम होते हैं, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन वगैरह होने के चांसेस कम हैं। साथ ही साथ में पार्टनर को आपके सर्वाइकल कैंसर होने के खतरा जो है वो भी कम होता है। पेनाइल कैंसर जो पेनिस का कैंसर होता है उसका खतरा कम हो जाता है। साथ ही साथ में जो हमारी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेस होती हैं उनसे भी आप बचे रहते हैं। और कई जगह पे रिलीजियस बेसिस पे भी ये जैसे मुस्लिम्स में या ब्लैक अफ्रीकन्स वगैरह उनके मतलब रिलीजन होता है ये कि circumcision करवाना एक कंपल्सरी चीज़ है। तो ये सारे रीज़न हैं जिसकी वजह से आपको circumcision करवाना चाहिए। लेकिन बेटर ऑप्शन ये है कि आप circumcision ट्रेडिशनल वे से ना करवाइए, बेटर है कि आप ये जो ZSR technique है इससे करवाएं। अब जानते हैं कि ये जो ZSR technique है इससे जो रिकवरी है वो कितने टाइम में हो जाती है। देखिए जो ZSR technique है इससे रिकवरी जल्दी होती है as compare to your traditional procedures. अगर आपके जो ट्रेडिशनल प्रोसीजर है उसमें दो से तीन हफ्ते लगते हैं पूरा ठीक होने में, तो इससे आप एक ही हफ्ते में पूरा ठीक हो जाते हैं। रिस्क फैक्टर देखिए हर चीज़ में होते हैं, तो इसमें भी कुछ रिस्क फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि इन्फेक्शन हो सकता है या फिर ब्लीडिंग हो सकती है, या फिर आपका जो स्टिचेस हैं जो ट्रेडिशनल उसमें होते हैं वो डिज़ोल्व नहीं होंगे, मेटल क्लिप कई बार झड़ती नहीं है जल्दी, तो उस वहाँ इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन ये बहुत ही रेयर केसेस होते हैं, जल्दी ऐसा नहीं होता है। मतलब आप ये बोल सकते हैं कि 85% केसेस में जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती और 15% चांसेस होते हैं कि कोई भी कॉम्प्लिकेशन आए। कई बार होता है कि स्टिचेस जल्दी डिज़ोल्व नहीं हो रही या फिर आपको दोबारा से फिमोसिस कंडीशन आ रही है, मतलब कि वो फोरस्किन जो है वो दोबारा से आगे आ रही है, जिसको दोबारा से आपको फ्यूचर में रिमूव करने की ज़रूरत होती है। तो ये सारे थोड़े से रिस्क फैक्टर थे जो हो सकते हैं circumcision के दौरान। अब जानते हैं कि ये जो ZSR का जो पूरा प्रोसीजर है इसके बाद आपको क्या करना चाहिए। देखिए अगर आपको पेन है ज़्यादा, वैसे इसमें इस ये जो डिवाइस है इससे पेन ज़्यादा नहीं होती, लेकिन अगर आपको पेन है तो आप पेन किलर ले सकते हैं, जैसे आइबुप्रोफेन ले सकते हैं या कोई भी और पेन किलर जो आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड करें। दूसरी चीज़ है कि आपको अंडरवेयर ऐसा पहनना है जो ज़्यादा स्किन के साथ टच ना हो, थोड़ा लूज़ पहनना है ताकि आपकी स्किन में रगड़ ना लगे। ये आपको सिंपल सी तरीका। और है कि जब तक आपके डॉक्टर ने बोला है आपको प्रॉपर ड्रेसिंग करने के लिए, तब तक आपको ड्रेसिंग करनी है, प्रॉपरली वार्म वाटर से वॉश करना है, जितना ज़्यादा हो सके प्रॉपर एरिए को ड्राई रखना है। और अगर कोई भी आपको कॉम्प्लिकेशन आती है तो आपको इमीडिएट डॉक्टर को दिखाना है। ये सारी चीज़ें थी जो ZSR से जुड़ी हुई हैं और हमारे circumcision से जुड़ी हुई हैं। तो इस वीडियो को देख के आपको इतना तो पता चल गया होगा कि अगर आपको circumcision करवाना है तो ZSR device एक बहुत ही बेटर ऑप्शन है हमारे पास।
बजाय कि हम अपने जो हमारे ट्रेडिशनल प्रोसीजर्स थे उनको फॉलो करें, क्योंकि इसमें रिस्क फैक्टर और पेन बिल्कुल ही कम हो जाता है। आई होप वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। वीडियो के एंड में मैं आपको बता दूं, मेरा एक नया व्लॉग चैनल स्टार्ट हुआ है जिसका नाम है Isha विनोद वर्ल्ड, जो मैंने अपने हस्बैंड के साथ मिलके स्टार्ट किया है। इसमें हम अपनी डेली लाइफ से रिलेटेड videos डालते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। साथ ही साथ में आपको इसमें बहुत सारी इंस्पिरेशनल videos, मोटिवेशनल videos और पंजाबी हिमाचली कल्चर से रिलेटेड videos देखने को मिलेंगी। तो जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं चैनल का नाम जो है वो दोबारा बता देती हूँ। चैनल का नाम है Isha Vinod world. I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.